हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं Face Pack जो विंटर्स में काफ़ी यूज़फुल है। इसके लिए हमें चाहिए दूध के तले में बैठी हुई मलाई, नॉट एग्जैक्टली मलाई, मलाई दूध के ऊपर आती है, ये दूध के तले में उबलने के बाद जो दूध के पार्टिकल होते हैं वो है। तो इसको हम ले लेंगे, इसको एक छन्नी से छान लेंगे। पूरा एकदम ड्राई नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा मिल्क इसमें होना चाहिए। साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हनी। जैसा कि आप देख रहे हैं कि दूध की मलाई, वो जो मलाई है वो एक टीस्पून है, तो हम इसमें हाफ टी स्पून हनी ऐड करेंगे। थोड़ा सा मीन्स हाफ टी स्पून हम इसमें एलोवेरा जेल भी मिक्स करेंगे। इन तीनों को मिलाने के बाद हम डालने के बाद हम अच्छे से मिलाएंगे, मिला के अच्छे से मिक्स करेंगे। इसलिए विंटर्स में हमारी स्किन ड्राई होती है तो ये हमारे स्किन के लिए काफ़ी हेल्दी।
फिर इसके बाद इसमें हम टर्मरिक ऐड करेंगे। टर्मरिक हाफ स्पून ही रहेगा। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे पहले। मिक्स करने के बाद फेस को वॉश करके नॉर्मल वाटर से फिर उस पर हम इसको अप्लाई करेंगे। इसे पूरे फेस पे इवन लिप्स वगैरह पे भी आप अप्लाई करेंगे। ये स्किन को, स्किन की डेड सेल को रिमूव करेगा, पूरी स्किन को मॉइस्चर देगा। तो आप इसको नेक पे, लिप्स पे, चारों तरफ ही अच्छे से अप्लाई करें और अप्लाई करके इसको एक मिनट तक अच्छे से मसाज करना होता है। तो आप इसको मसाज करें। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, लिप्स पे और नोज़ पे, नोज़ की टिप पे हम इसे अच्छे से स्क्रब करेंगे सो that कि वहाँ से जो डेड स्किन है वो इजीली रिमूव हो जाए। बाकी स्किन का भी अच्छे से मसाज करना है। हनी के जो, टर्मरिक के जो पार्टिकल्स हैं वो एक्सफोलिएशन का काम करते हैं। पाँच मिनट हो गए हैं और स्किन पे ये पैक जो है वो सूख चुका है। अभी आप देखोगे कि मैं इसको रब कर रही हूँ। रब करके मैं इसे रिमूव कर दूँगी। ये एक परत की तरह हमारी स्किन से आसानी से हट जाता है। इसके लिए ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। स्क्रबिंग हमने पहले ही कर दी है, तो जो भी डेड स्किन रिमूव हुई होगी वो इस पैक के साथ फिर हट जाएगी। ये बहुत ही बेहतरीन Face Pack है जिसके, जिसमें आपको क्लीनिंग, टोनिंग एंड स्क्रबिंग सारी चीज़ें एक साथ हो रही हैं। मीन्स कि aloe vera gel and milk and honey, ये जो है हमारी स्किन को मॉइस्चर देते हैं एंड मिल्क जो है वो एक बहुत अच्छा क्लीनर भी है। साथ में हल्दी जो है ये हमारी स्किन के लिए ऑलरेडी बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो इन सारी चीज़ों से को देखते हुए मतलब आप इसको लगाने के बाद आपको स्क्रबिंग या क्लींजिंग वगैरह की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। आप इसे लगाओ, आपको एंटी टैन पैक लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। और इसके बाद अपने फेस को हल्के से साबुन लगा के नॉर्मल वाटर से वॉश करो, फिर साबुन से या फेस वॉश जिससे भी आपको मन करे आप फेस वॉश करें। एंड आप देखेंगे कि आपकी स्किन पे कितना अच्छा रिजल्ट आया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरी स्किन से टैनिंग रिमूव हो गई है एंड स्किन glow कर रही है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you.